Hello and welcome to my channel. मैं रोहित यार स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल ROHIT ki kaksha में। तो ये वीडियो है रिव्यू मैं आपको दे रहा हूँ gaya college of engineering, जो कि पहले मगध engineering college इसका नाम था, बट समय के साथ इसका नाम बदल दिया गया gaya college of engineering. ठीक है, तो इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा कॉलेज के general facts, placements, fees structure, admissions, उनके फैसिलिटीज़, फैकल्टीज़, कॉलेज जब कब कित ठंडे के टाइम में कितने बजे खुलती है, गर्मी के टाइम में कितने बजे खुलती है, बस की फैसिलिटी है कि नहीं, कोई बैंक फैसिलिटी है कि नहीं, मतलब ओवरऑल सब कुछ। ठीक है, मतलब मेस फैसिलिटीज़, हर एक चीज़ इस वीडियो में कवर करेंगे। और मैं आपको कुछ नई जानकारियाँ भी दूंगा जो आपको अदर वीडियोस जो आपने देखा होगा अभी तक gaya college of engineering के ऊपर, वो वीडियोस से बिल्कुल अलग आपको कुछ कुछ नया इसमें देखने को मिलेगा। ये पहली engineering college है भाई गया की जो triple A rated government engineering college है, बिल्कुल गवर्नमेंट engineering college है। फीस स्ट्रक्चर सब कुछ हम लोग इस पर बताएंगे, एडमिशन प्रोसीजर भी बताएंगे, क्योंकि हम लोगों ने इससे पहले भी बहुत अदर अदर कॉलेजेस के रिव्यूज़ बना चुका है, जैसे कुछ वेस्ट बंगाल के कॉलेजेस, कुछ झारखंड के कॉलेजेस। आप हमारे प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाके एक बीटेक college reviews देख सकते हो, डिप्लोमा कॉलेजेस के भी रिव्यूज़ देख सकते हो। बहुत सारी चीज़ के वेराइटीज़ हम लोगों ने बना के रखा है। ठीक है, उस आगे मैं आपको बताता हूँ कुछ और कॉलेजेस के बारे में, मतलब कुछ और इसमें जो चीज़ें आती है धीरे धीरे करके मैं इसमें बताता हूँ कि कब इस्टेब्लिश हुआ। जैसे आपको स्क्रीन के पीछे दिख ही रही होगी कि 2008 में आपको इस्टेब्लिश्ड हुआ है ये, ठीक है, college affiliated to Aryabhatta knowledge university Patna में जो है। कैंपस साइज अबाउट 87 एकर्स, काफ़ी बड़ा है। स्पॉन्सर्ड टेक क्यूब 3 प्रोग्राम। अब आप पूछोगे कि टेक क्यूब 3 प्रोग्राम क्या है। टेक क्यूब 3 प्रोग्राम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जारी की हुई ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान है, जो बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस को मतलब फंड देती है, सरकार की तरफ से फंड आती है, जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होता है, अच्छे टीचर्स आते हैं, सेमिनार्स होते हैं, वेबिनार्स होते हैं, जहाँ पे अच्छे अच्छे प्रोफेसर्स आई आई टीज़ के, आई आई एस सीज के प्रोफेसर्स आते हैं, आई आई एम के प्रोफेसर्स आते हैं, जहाँ पे आपको लेक्चर्स मिलती है, कुछ नई जानकारियाँ होती है। यहाँ के स्टूडेंट्स और उस कॉलेज के स्टूडेंट्स दो अदर कॉलेजेस के साथ एक्सचेंज होता है, इंटर्नशिप्स, प्रोग्राम्स, बहुत सारी चीज़ों का मेल मिलाव होता है, गेट के फ्री क्लासेस, फ्री कोचिंग्स, बहुत सारी चीज़ों का मतलब लेन देन चलता है। और ये सारा गवर्नमेंट की तरफ से आता है, तो इससे कॉलेज को बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होता है। ठीक है, मैं आपको और बता रहा हूँ, और इस कॉलेज का जो है ना एनबीए के साथ रिकॉग्नाइज हो चुका है, मतलब नेशनल बोर्ड ऑफ एक्रेडिटेशन, मतलब ये कॉलेज की जो सर्टिफिकेट है वो इंटरनेशनली एक्सेप्टेड है। और इस कॉलेज में जो यूजी प्रोग्राम चलते हैं, वैसे पीजी प्रोग्राम भी चलते हैं, बट अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम से वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे इस वीडियो में। और हम लोग यूजी प्रोग्राम्स पे ही सबसे ज़्यादा फोकस करते हैं अपने चैनल में। आप हमारे बहुत सारे सैकड़ों वीडियोस हम लोगों ने बना के रख दिया है। झारखंड में जो counselling हुई, अब बिहार में इंजीनियरिंग हो या मेडिकल की counselling चल ही रही है, अब इंजीनियरिंग की स्टार्ट होने वाली है, तो उस पर भी हम लोग आपको वीडियोस देंगे। हम हमेशा अपडेटेड रहेंगे, एकदम सबसे पहले डिलीवरी हम लोग का रहता है वीडियोज़ का, सबसे पहले देंगे और आपको सटीक बताएंगे कि कैसे कैसे आपको चॉइस फिलिंग करना है, कैसे counselling को अटेंड करना है। इस कॉलेज में यूजी प्रोग्राम जो चलती हैं वो एम ई सी एस सी मतलब mechanical, computer science and engineering, electronics and communication engineering and computer civil engineering. 60 seats रहती हैं, क्योंकि गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेजेस में 60 सीट्स ही वैलिड हैं, ठीक है। बहुत ही कम ऐसे कॉलेजेस होंगे जहां पे 60 सीट्स से ज़्यादा होगा। और जब ये कॉलेज 2008 में बनी थी तो इसका इनाग्रेशन करने के लिए जो उस वक्त के और अभी भी जो आपके मुख्यमंत्री हैं बिहार के नीतीश कुमार जी, उस वक्त भी आए थे इस इनाग्रेशन करने के लिए। तो ये कॉलेज उन्हीं के इनाग्रेटेड से बना हुआ है। आगे मैं आपको बताऊंगा और भी कुछ चीज़ें जो इसके इस वीडियो में आगे है, जैसे लोकेशन कहाँ है इस कॉलेज का, लोकेटेड कहाँ है ये कॉलेज। ये कॉलेज आपका बिहार स्टेट हाईवे नंबर फोर में है, ठीक है ना। गया सिटी के आउटस्कर्ट्स में, मतलब समझ लीजिए आप गया डिस्ट्रिक्ट जो है उसके आउटस्कर्ट्स साइड एरिया में बसा हुआ है। गया सिटी से प्रॉपर 15 किलोमीटर्स दूर है। और ऐसा मतलब जैसे इंजीनियरिंग कॉलेज या टेक्निकल कॉलेजेस जो भी होते हैं ना, वो ज़्यादातर कॉलेजेस सिटी या शहर के बाहर थोड़ा सा आउट एरिया में बनाया जाता है ताकि स्पेस अच्छा मिले, ठीक है। और स्पेस होने से वर्कशॉप्स, लैब्स, लाइब्रेरी, बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है, ठीक है। चाकंद रेलवे स्टेशन से 15 kilometres away, 18 kilometres away from Gaya airport and 12 kilometres away from Gaya bus depot. मतलब आप वहाँ पे टेम्पू, ऑटो रिक्शा कुछ का भी सुविधा लेके आप उस कॉलेज तक पहुँच सकते हो या फिर इन सब जगह पे पहुँच सकते हो। पॉल्यूशन फ्री इन्वायरमेंट है, ग्रीनरी है, लश ग्रीन है, मतलब एरियाज काफ़ी सही है। हमें इस कॉलेज में आप जाओगे, एडमिशन्स मैं आगे धीरे धीरे बताऊंगा कि एडमिशन्स स्ट्रक्चर क्या है, फीस स्ट्रक्चर क्या है। एडमिशन्स तो यार आपके वही Bihar combined entrance competitive examination board BCCEB से आप ले सकते हो, उनकी वेबसाइट भी जाके चेक कर सकते हो। अभी counselling जस्ट होने ही वाला है स्टार्ट, ठीक है। उनकी भी नोटिस आ जाएगी कि कब से counselling के डेट्स क्या हैं, किस तरह से प्रोसेस क्या है, उस पर तो हम लोग वीडियोस लाएंगे ही लगातार। आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, क्योंकि ये सब वीडियोस बनाने में काफ़ी वक्त जाता है और काफ़ी एनालिसिस करने के बाद आपकी ये college review आती है, काफ़ी शानदार आपको दिखाने के लिए इंट्रो भी हम लोगों ने रेडी किया है, ठीक है। तो आगे फीस स्ट्रक्चर ही गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज है, टोटल फीस करीबन साढ़े दस हज़ार पूरा आपका बीटेक कंप्लीट हो जाएगा। मतलब स्टूडेंट्स का जो यहाँ से निकलने के बाद मतलब जो उनका जो फीलिंग होता है ना इस कॉलेज को लेके, वो बहुत ही अच्छा है। वो लोग पॉजिटिव वाइब रहता है मतलब इस कॉलेज का। मतलब स्टूडेंट्स बोलते भी हैं, उनके बहुत सारे रिव्यूज़ भी मैंने पढ़ा है बहुत अदर वेबसाइट्स में भी, वहाँ पे साफ साफ लिखा होता है कि स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि मतलब कम पैसे में ये कॉलेज सबसे बेस्ट है। मतलब उनका यहाँ से पढ़ने के बाद एक मतलब एक अलग ही लेवल का उनको परसेप्शन मिलता है आगे के फ्यूचर्स के लिए, चाहे वो गेट के एग्जामिनेशंस के लिए आगे प्रिपेयर करना चाहे, चाहे वो प्लेसमेंट्स के लिए या फिर जॉब्स के लिए आगे बढ़ना चाहें। जो फैकल्टी मेंबर्स है, जो टीचर्स प्रोवाइड किए जाते हैं इस कॉलेज में, वो काफ़ी शानदार है। उनका खुद का कहना है कॉलेज उनके वेबसाइट्स पे बहुत सारे, जैसे career three sixty dot com, चाहे शिक्षा डॉट कॉम, कॉलेज दुनिया डॉट कॉम, ये सब जो कॉलेजेस जो वहाँ पे जो डेटाज मिलती हैं वहीं पे रिव्यूज़ रहता है स्टूडेंट्स का। तो स्टूडेंट्स लोगों ने काफ़ी अच्छा पॉजिटिव रिव्यू दिया है, काफ़ी अच्छे स्टार्स दिए हैं, काफ़ी अच्छे नंबर्स दिए हैं इस कॉलेज के, प्लेसमेंट हो, फैकल्टी हो, मैनेजमेंट को लेके, मेस, हॉस्टल, सब कुछ मिला के। आगे हम लोग फैसिलिटीज़ के बारे में भी बात करेंगे, आपको प्लेसमेंट्स पार्टनर्स के बारे में भी बताऊंगा, मतलब बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा धीरे धीरे। आप बस बने रहिए। फैसिलिटीज़ में कंप्यूटर फैसिलिटीज़ नॉर्मल है, ये सब होना ही है, मस्त है, सेंट्रल लाइब्रेरी होगा ही, ठीक है। मेडिकल फैसिलिटी और सेंट्रल लाइब्रेरी में तो ऑब्वियस है कि बुक्स होंगी सेमेस्टर से रिलेटेड, गेट आपकी गेट के कुछ भी एग्जामिनेशन से रिलेटेड कोई भी एग्जामिनेशन आप ढूंढोगे तो आपको लाइब्रेरी में बुक्स होनी अवेलेबल होना बहुत ज़रूरी है और ये होता भी है, ठीक है। मेडिकल फैसिलिटीज़ अवेलेबल होंगी, बैंक फैसिलिटीज़ है, ठीक है, क्योंकि एक ब्रांच है जो मध्य बिहार ग्रामीण बैंक का एक ब्रांच इस यहीं पे लोकेटेड है। वाईफाई फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगी ही। हॉस्टल एंड मेस फैसिलिटीज़ में एक दो नए hostels were built including with the old one, मतलब पहले अभी दो नए हॉस्टल्स बने हैं, पुराने वाले तो पहले से है, नए हॉस्टल जो बने हैं second third year fourth year final year के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। प्राइवेट हॉस्टल्स भी दिए जाते हैं, ठीक है, जो स्टूडेंट्स गया जंक्शन, लखीबाग, मानपुर में बॉयज़ के लिए और नूतन नगर गर्ल्स के लिए दिए गए हैं, ठीक है। बस फैसिलिटी कॉलेज प्रोवाइड करती है भाई, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है, कोई टेंशन नहीं इस बात को लेके। समर टाइम में बस भाई आपकी जाती है गया जंक्शन, मानपुर और नूतन नगर में सुबह छः बजे और क्लास स्टार्ट होती है समर के टाइम में सात बजे और विंटर के टाइम में वही साढ़े आठ बजे बस जाएगी और क्लासेस शेड्यूल्ड होते हैं टेन ए एम में, ठीक है। उसके बाद आपको स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ एंड क्लब्स भी बहुत सारे इस कॉलेजेस में चलते हैं, वेरियस इंडोर्स आउटडोर गेम्स की फैसिलिटीज़ होना ही है भाई, क्रिकेट फुटबॉल टीम होती है अपनी कॉलेज की, ठीक है, क्लब्स होते हैं बहुत तरह के, म्यूज़िक क्लब, ये एडमिनिस्ट्रेशन के क्लब्स होते हैं, इंजीनियरिंग के सोसाइटीज़ के क्लब्स होते हैं, बैडमिंटन, टेबल टेनिस क्लब, बहुत सारी क्लब्स बनती हैं वो कॉलेजेस में। हर तरह का, हर तरह की चीज़ों का मतलब होता ही है क्लब्स, हमने देखा ही हमारे भी कॉलेज बीटेक कॉलेजेस में होते ही हैं। सबसे important placements and internships. Internships placement बहुत क्रूशियल रोल आज के टाइम में कर रहे हैं। जब से ये लॉकडाउन हुआ है तब से इंटर्नशिप्स और ट्रेनिंग्स का तो महत्व बहुत ज़बरदस्त बढ़ गया है। इन इन कॉलेजेस के वेबसाइट्स में भी और बहुत अलग अलग जगह में भी लिखा होता है कि प्लेसमेंट अभी नॉर्मल है, कॉलेज प्रोग्रेसिव में है, मतलब अंडर डेवलप्ड है, चल ही रहा है धीरे धीरे, हर डे बाय डे हर ईयर बाय ईयर इस कॉलेज का मतलब अपडेट हो ही जा रहा है। धीरे धीरे कॉलेज आगे बढ़ रही है, धीरे धीरे कंपनीज इनके यहाँ पहुँच रहे हैं, यहाँ के स्टूडेंट्स आगे बढ़ रहे हैं, कोई गेट क्वालिफाई कर रहा है, कोई अपने से प्लेसमेंट क्रैक कर रहा है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे इस कॉलेज में विजिट कर चुका है अभी तक I S L, Prism Cements, D R D O, Tata, L N T और भी बहुत सारे वेरियस कंपनीज हैं, जो छोटे मोटे बड़े कंपनीज जो भी हैं विजिट करते रहते हैं। कंपनीज का विजिट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो कॉलेज को अपने आप ऊपर लेके जाता है। मीडियम पैकेज नॉर्मली साढ़े तीन चार लाख का है, हाईएस्ट पैकेज करीबन पाँच लाख तक गया है। इंटर्नशिप ट्रेनिंग्स के लिए I Ts, I I triple I T और आई ई एस आर में आपके स्टूडेंट्स वहाँ इस कॉलेज के स्टूडेंट्स गए हैं, जिनको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड के इंटर्नशिप्स के स्टाइपेंड पे लिया जा चुका है। फेलोशिप्स बहुत आगे कर चुके हैं स्टूडेंट्स और भी जारी है। स्टूडेंट्स ही कॉलेज को आगे लेके जाते हैं। स्टूडेंट्स का जैसा संगठन, जैसा माहौल होता है, वही कॉलेज को दिन प्रतिदिन आगे लेके जाते हैं। तो इस college review में ज़्यादा कुछ है नहीं, मैंने दस मिनट ज़्यादा ज़्यादा आपका टाइम लिया, जिससे मैं चाहूँ कि आपके दस मिनट प्रॉपर आपका इस्तेमाल हो, आपको नई जानकारियाँ कुछ कुछ देखने को मिले। और भी मैं कुछ बताता हूँ, जैसे प्रिंसिपल यहाँ के इस कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं वो विजिट कर चुके हैं फ्रांस के नीस सिटी में भूमध्य सागरीय विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय में कुछ बिहार के कुछ चीज़ों को लेके वहाँ पे व्याख्यान करके आ चुके हैं, मीन्स उनको वहाँ पे इनवाइट किया गया था। तो बहुत अच्छी बात है कि यहाँ के प्रिंसिपल फ्रांस जाके डिलीवर करके आए हैं अपना स्पीच, तो बहुत बड़ी बात है। तो इस college review में और कुछ है नहीं, इस वीडियो को शेयर करिए और भी लोगों तक बताएं। और भी अदर कॉलेजेस रिव्यूज़ बिहार के आने वाले हैं, counselling पे भी वीडियोज़ आने वाली हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, वीडियो को लाइक करिए। तो मिलता हूँ आपसे आगे के वीडियोज़ में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें। Thank you.